हेलो कलास सेवन के बच्चे जो हिंदी पढ़ने वाले हैं हम आपको पढ़ा रहे थे पार्ट सोला जब मैं हनुमान बना इसके चार भाग पूरे होगे पांचवा भाग आता है परशनुत्तर और भाग पांच मैं आपको परशनुतर हम देने जा रहे हैं इस पार्ट के तो परशनुतर कुछ इस परकार से है और पेज निम्मर 126 पर वो यहां लिखा है आप यहां लिखा है सापसा पार्ट 16 जो आपने पड़ा है जब मैं हनुमान बना इस पार्ट में कहानी लिखने वाला जो लिखा के उन्होंने रामायन के बारे में कौन कौन से पात्र किस तर से अपने रोल को अदा करते हैं भूमिका निभाते हैं उसके बारे में विविन परकार के विचार हमारे सामने रखे इस पार्ट में हाथ से वंग शेली का उप्योग किया गया है इस शेली में रामलिला के रूप रंग पात्र चैन और फिर हनुमान का किरदार करने वाले लेखक की मनदुशा का वर्णन लेखक ने स्वेम किया है लेखक जो की एक स्कूल का बालक है बिना पुरभ्यास के बिना कोई रहलसल के प्रैक्टिस के हनुमान बनकर स्टेज पर आ जाता है मंच पर आ जाता है और फिर रंग में भंग हो जाता है क्योंकि लेखक को जो एक हनुमान का रोल कर रहा है एक भुमिका उसको दी गई है उसको काम उस भुमिका को करने के लिए लिखक के पास कोई पुरभ्यास नहीं था कोई पहले से कोई प्रैक्टिस या रेल सेल उसने नहीं की थी उसके बारे में वर्णन है बालकों की मनुदशा और उनकी आपसी प्रतिस परधा से परिचित कराना भारतिय संस्कृत में राम निला का महत दर्शाना हाथ से व्यंग शैली में स्वस्त मनुरुन जन परदान करना आत्म विश्वास की कमी होने से होने वाली समस्याओं को उजागर करना इसी पार्ट पार्ट सोला जब में हनुमान बना में दिखाया गया है अब आजाओ इसके परशन उत्तर है यहाँ आप देख सकते हो पहला परशन है सब ने मिलकर किस बात पर विचार किया राम का रोल निखिल को ही देने का अन्द्रने क्यों लिया गया इसका उत्तर है सब लोगों ने मिलकर राम लिला की बात पर विचार किया क्योंकि राम लिला के लिए सबसे अधिक पैसा एकटा करना चंदा एकटा करना निखिल ही उगा कर लाता है निखिल ही जमा करके लाता है परशन दूसरा है हनुमान के रोल के लिए किसे चुना गया और क्यों जिस कैरेक्टर को जिस पात्र को हनुमान के लिए चुना गया था वो कौन था और कैसे उसको वो रोल मिला आगे देखिए हनुमान के रोल के लिए उस पात्र के लिए उस character के लिए मयंक नाम के बालक को चुना गया क्योंकि मयंक सभी पात्रों में से स्वस्त तगड़ा और रोबदार था प्रशन तीसरा है लेखक शुरू में क्या बनना चाहता था अंत में उसे कौन सा रोल दिया गया आगे देखिए लेखक के बारे में है प्रशन तीसरा लेखक शुरूआत में कौन सा रोल अदा करना चाहता था यानि कि वो किस भूमिका को करना चाहता था और अंत में उसे कौन सा रोल कौन सा भूमिका दी गई कौन सा पात्र दिया गया उसको इसका उत्तर है लेखक शुरू में राम, यहीं राम का रोल करना चाहता था, राम बनना चाहता था, अंत में उसे हनुमान का रोल दे दिया गया परशन चार है, चौता परशन है, लेखक की नाराज़गी किनों ने और किस तरह से दूर की लेखक के दोस्तों के बीच कुछ मन मुटा हो गया था, कुछ भैस हो गया थी, जिस कारण लेखक थोड़े, थोड़ा सा नाराज़ लग रहा था, नाराज़गी होने के बावजूद भी, किन लोगों ने लेखक की नाराज़गी दूर की, और किस तरह से दूर की, आगे लेखक को हनुमान का रोल देकर, वीनू, निखिल, ब्रिज, सुधी, आदी लोगों ने मिलकर लेखक की नाराज़गी दूर की, अब आजाओ परशन नंबर पांचवा, क्या आप समझ सकते हैं कि नाटक या राम निला में किसी भी भूमिका को निभाने के लिए रेलसाल य किसी भी नाटक को करने के लिए, किसी भी ड्रामे को करने के लिए, कोई भी एकांकी या कोई भी सीरियल राम निला में किसी भी भूमिका को निभाने के लिए, किसी भी परगार के रेलसाल, कोई पूरभ्यास, कोई प्रैक्टिस, आवश्यक है, जरूरी है, अगर है, तो क् से आगे दिखिए इसका उतारे नाटक या राम लिला में कोई भी ड्रामा कोई भी पार्ट को करने से पहले नाटक या ड्रामा या राम लिला खेलने से पहले उसमें कोई भी भूमिका निवाने से पहले किसी भी भूमिका के लिए रहल सल उसके लिए प्रैक्टिस उसके के साथ सारे कारिये सारे काम अच्छी तरह से और सुचार रूप से हो जाते हैं मुझा धन्यवाद